Hello everyone, welcome back to my channel PK Kala. Friends, आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ C L consonant blending words. जी हाँ, ये वर्ड्स हम करेंगे सी एल Consonant Blending के, और सी एल को हम प्रोनाउंस कैसे करेंगे, और साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगी कि सी एल से रिलेटेड कौन-कौन से वर्ड्स होते हैं और बच्चा किस तरह से लिखेगा, उन्हें बोलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो हेल्पफुल है बहुत ही बच्चों के लिए। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना, शेयर करना, और जो नए हैं चैनल पर वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाना। सो फ्रेंड्स, सी एल को हम क्या प्रोनाउंस करते हैं? क्ल। क्या प्रोनाउंस करते हैं? क्ल। तो क्ल साउंड हम प्रोनाउंस करेंगे सी एल एल को, और इससे रिलेटेड हम सबसे पहला वर्ड क्या लिखेंगे? क्लिक। क्ल, सी और एल को हमने क्ल प्रोनाउंस किया तो सी एल आ गया। इक, आई सी के, क्ल इक, क्लिक। सबसे पहले फ्रेंड्स आपने बच्चों को सिर्फ ये सी एल को ही प्रोनाउंस करवाना है, ना कि पूरी वर्ड की स्पेलिंग लर्न करानी है। बच्चों को पहले बोलना आए, then उसको आप आगे, आ, वर्ड की स्पेलिंग लर्न भी करा सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड हम लिख सकते हैं क्लैप। क्लैप में क्या आ रहा है? क्ल ऐप, ए साउंड आ गया और प, ऐप, क्ल ऐप, क्लैप, क्ल इक क्लिक, क्ल app clap. Now come to the next word, close. क्ल ओज, O S E, close. Next is club. क्ल अब, अ ब। अब कैसे बोला हमने? यू का फोनिक साउंड अ होता है और बी का फोनिक साउंड होता है ब। बन गया club. Next word is cliff. क्ल if, I double F, cliff. और क्या लिख सकते हैं हम? क्लॉथ्स। क्ल अ थ साउंड आ गया, ई एस, क्लॉथ्स। क्ल अ थ स, clothes. Next is clown. C L, क्ल आउन, ओ डब्ल्यू एन, क्लाउन। और क्या लिखे हम? क्ले। क्ल ए, क्ले। नेक्स्ट इज क्लाइंब। क्ल I'm I M B climb C L I M B तो हम क्या पढ़ेंगे इसे? Climb. Next is clip. क्ल इप आई पी क्ल इप क्लिप। नेक्स्ट वर्ड हम और क्या लिखेंगे? क्लीन। क्ल ईन E A N C L E A N clean. और क्या लिख सकते हैं हम? क्लर्क। क्ल आर क क्लर्क क्ल आर क क्लर्क। नेक्स्ट इज क्लियर. क्ल और ईयर ई ए ई साउंड और आर क्ल ई र क्लियर। और क्या लिख सकते हैं हम? क्लाउड। क्ल आउड O U D C L O U D cloud. Next word is claim. क्ल ए म ए, ये भी ए आई क्या होता है? ये भी एक साउंड है। क्ल ए म क्लेम। तो फ्रेंड्स अब इन वर्ड्स को हम एक बार रीड आउट कराएंगे बच्चों से। फर्स्ट वर्ड इज क्ल इक क्लिक, क्ल ऐप क्लैप, क्ल ओज क्लोज, क्ल अब क्लब, if cliff, क्ल ऑथ्स क्लॉथ्स, क्ल आउन क्लाउन, क्ल ए क्ले, क्ल आइम क्लाइम, क्ल इप क्लिप, क्ल इन क्लीन, क्ल अर्क क्लर्क, क्ल ईयर क्लियर, क्ल आउड क्लाउड, क्ल एम क्लेम। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपने रीडिंग करते हुए ये ध्यान दिया होगा कि मैंने क्ल साउंड पर मेन फोकस किया है कि बच्चों को क्ल बार बार रिपीट करना पड़ रहा है, इसमें बोलना आ रहा है बच्चे को। सी और एल को मिला के हमने क्ल बोला और आगे का वर्ड फिर हमने जोड़ा तो एक पूरा वर्ड बन गया। तो बच्चों को आपने क्ल साउंड पर कंसंट्रेट कराना है। इस तरह से फ्रेंड्स आप चाहें तो टू टू वर्ड्स लेकर बच्चों को रिवाइज़ कराइए या फाइव फाइव वर्ड्स ले लीजिए और ये फिफ्टीन वर्ड्स की ऐसे आप प्रैक्टिस करवा सकते हैं। कम से कम पहले बच्चों को बोलना आए, जब बच्चों को बोलना आएगा तो फिर आगे उनको आप स्पेलिंग भी लर्न करा सकते हैं और वर्ड्स भी लिखने को दे सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बच्चों के लिए हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करके जाना। मिलते हैं फ्रेंड्स और अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियोस में। Till then bye bye and take care.